Hello everyone, question है विच इज लार्जर, 3 की पावर 75 और 2 की पावर 100। हमें 3 की पावर 75 और 2 की पावर 100 में से बड़ा बताना है। तो हम क्या करेंगे, इस टाइप के क्वेश्चनों में हमें या तो पावर को सेम बना लेना है या इसकी वैल्यू को सेम बना लेना। तो हम इसमें ना पावर को सेम बनाएंगे। तो जैसे 3 की पावर 75 है तो इसको लिखेंगे हम 3 की पावर 3 की पावर 25। पावर हमेशा क्या होती है, मल्टीप्लाई। जैसे आप 3 की 25 से मल्टीप्लाई करोगे क्या बनेगा, 75। यहाँ पे जो identity जो हमने यूज की है वो है ए की पावर m की power n is equal to a की power m into n। Power की हमेशा क्या होगी, मल्टीप्लाई। उस ये जो बना है 3 की पावर 3 को हम लिखेंगे 27, 27 की पावर 25। उसके बाद हम सोल्व करेंगे 2 की पावर 100 को। 2 की पावर 100 को लिखेंगे 2 की पावर 4 की पावर 25। आपको पता है 4 की और 25 की मल्टीप्लाई करेंगे क्या बनेगा, 100, क्योंकि पावर हमेशा क्या होती है, मल्टीप्लाई। तो 2 की पावर 4 क्या होगा, 16, तो 16 की पावर 25। अब इन दोनों में 3 की पावर 75 और 2 की पावर 100 में पावर दोनों में क्या है, सेम, तो पावर का अब कोई रोल नहीं है। अब हमें देखना है वैल्यू को। अब 27 और 16, अब 27 में और 16 में बड़ा कौन सा है, 27। तो इसका मतलब क्या है, जो 3 की पावर 75 है वो वैल्यू क्या है, ग्रेटर है, लार्जर है। तो हम क्या लिखेंगे, 3 की पावर 75 इज लार्जर देन 2 की पावर 100। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching my video.